Hello my dear friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं VAGINAL CANCER के बारे में। तो देखिए, महिलाओं को सावधानी और सतर्कता की बहुत ज़रूरत होती है। तो आज उसी क्रम में हम डिस्कस करने वाले हैं VAGINAL CANCER के बारे में, कैसे होता है, किनको हो सकता है, इसके रिस्क फैक्टर क्या है, कारण क्या है, बचाव क्या है और सिम्टम्स क्या हैं, दवाइयाँ क्या हैं, इलाज क्या है, ये सारी चीज़ें हम आज देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि VAGINAL CANCER एक इतनी खतरनाक बीमारी है कि यूनाइटेड स्टेट्स जैसे विकसित देश में भी हर साल 6000 महिलाओं को ये cancer हो ही जाता है। ठीक है, 6000 नए केसेस यूएस में हर साल सामने आते हैं VAGINAL CANCER के। तो अब आपको पता चल चुका होगा कि कोई कॉमन cancer मतलब कोई ऐसी बीमारी तो नहीं है जिसको इग्नोर किया जा सके। अगर विकसित देश में ये हाल है तो आप आगे समझ सकते हैं। तो देखिए, इस क्रम में यहाँ पे मैंने एक फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डायग्राम बना के रखा है, बस आपके समझने के लिए। तो VAGINAL CANCER की बात कर रहे हैं तो इसका मतलब इस रीजन में cancer. इसके पहले हमने cervix cancer की भी बात कर ली है, cervical cancer की। आज हम VAGINAL CANCER की बात कर रहे हैं, यानी कि इस रीजन में cancer की बात करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं बता दूं ये दो तरह की होती है। पहला है Squamous cell carcinoma, दूसरा है Adenocarcinoma और तीसरा जो rarest carcinoma that is clear cell carcinoma. ठीक है, कार्सिनोमा मतलब cancerous cells. ठीक है, अब Squamous cell carcinoma की अगर हम बात करें तो ये क्या होते हैं, Squamous cells flat पतली सी सेल्स होती हैं जो vagina को लाइन करती हैं, vagina को vagina की लाइनिंग बनाती हैं। ठीक है, तो ये वाल ये जो cancer होता है ये बहुत ही धीरे धीरे फैलता है, तेज़ी से नहीं फैलता है। और हाँ, ये आ, बाकी आगे की जगहों पे भी फैल सकता है, जैसे कि ये liver, lungs और बोन्स में भी ये cancer फैल सकता है। अब ये जो cancer है ये ओल्डर वुमेन्स में ज़्यादा कॉमन फॉर्म ऑफ cancer है। ठीक है, अब हम आते हैं Adenocarcinoma की बात अगर हम करें तो देखिए, Adenocarcinoma जो है वो ग्लैंडुलर, ऐसी glandular cells होती हैं vagina में जो mucus का सिक्रीशन करती हैं और, और अदर fluids जो वजाइनल fluids होते हैं उनका सिक्रीशन करती हैं ये एडिनो glandular cells. तो Adenocarcinoma क्या होता है, ये lymph nodes और lungs में ये cancer फैल सकता है। ठीक, तो ये और फिर तीसरा है clear cell carcinoma. Clear cell carcinoma की अगर हम बात करें तो एक हार्मोन है diethylstilbestrol S, diethylstilbestrol, जो कि 1938 और 1971 के समय पे महिलाओं को दिया जाता था ताकि miscarriage होने से उन्हें बचाया जा सके। तो ये जो clear cell carcinoma है उन फीमेल्स में हो सकता है जिनकी मदर प्रेगनेंसी के वक्त में उन्होंने इस हार्मोन का यूज़ किया हो, ठीक है। तो अर्ली प्रेगनेंसी मंथ में जिन महिलाओं ने ये हार्मोन का यूज़ किया है diethylstilbestrol, उनके बच्चों को ये स-, उनकी फ-, स-, स-, डॉटर्स को ये clear cell carcinoma होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। अब हम इसकी कॉजेज़ और रिस्क फैक्टर की बात कर लें। मैंने एक वायरस बताया है ह्यूमन पैपिलोमा वायरस, जिसकी वजह से cervical cervix का cancer तो होता ही होता है, साथ ही vaginal cancer के भी ये प्रमुख कारण है HPV virus. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर रही हूँ, आप वहाँ से HPV virus के बारे में सारी जानकारी ले सकते हैं। तो HPV virus तो है ही, साथ ही साथ diethylstilbestrol भी है, साथ ही साथ स्मोकिंग, जो महिलाएं स्मोक करती हैं, जो महिलाएं, महिलाएं अल्कोहल का कंजम्पशन करती हैं और जिन महिलाओं को cervical cancer होता है उन्हें ये vaginal cancer होने के चांसेस होते हैं। जिन महिलाओं को HIV का संक्रमण पहले से होता है, जिनका इम्यून सिस्टम पहले से कमज़ोर है, उनको ये cancer होने की संभावना ज़्यादा हो जाती है, ठीक है। अब हम सिम्टम्स की बात करते हैं। तो देखिए सिम्टम्स की अगर मैं बात करूं तो vaginal cancer कोई खास सिम्टम्स नहीं शो करते, लेकिन हाँ फिर भी अगर सिम्टम्स की बात की जाए तो ब्लीडिंग, ब्लीडिंग यानी कि अनयूजुअल ब्लीडिंग, वेजाइनल से कुछ फिशी ओडोर जैसा, कुछ अजीब सी स्मेल जैसा ब्लीडिंग, ब्लड की ब्लीडिंग हो सकती है। और पी जितना नॉर्मली फीमेल्स पी करती हैं यानी वॉशरूम का यूज़ करती हैं उससे चार गुना ज़्यादा हो सकता है आप वॉशरूम का यूज़ कर रहे हो जो, अ, पेशेंट्स होते हैं। कॉन्स्टिपेशन, cancer में कॉन्स्टिपेशन भी एक प्रॉब्लम हो जाती है। और उसके बाद पेल्विक रीजन में पेन, सेक्स के दौरान पेन, वॉशरूम कर, यूज़ करने के दौरान भी पेन होना, और vagina में किसी तरह का आपको लगेगा कोई लंप या गुच्छा टाइप का कुछ, तो ये कुछ इसके सिम्टम्स हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, मैं हर बार रिक्वेस्ट करती हूँ कि यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है tendirectionsnews के नाम से, तो जिसका डिस्क्रिप्शन मैं लिंक में शेयर कर रही हूँ हर बार, सॉरी, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में हर बार शेयर कर रही हूँ, प्लीज़ आप उस चैनल को भी एक बार विज़िट कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो अब जो हम अगली बात करने वाले हैं वो है डायग्नोसिस की बात करेंगे।
डायग्नोसिस की बात अगर हम करें तो paptest जो होता है वो कॉम बहुत इंपॉर्टेंट है। paptest भी जो हमने HPV virus बता रहे थे, जब मैं बता रही थी जब मैं आपको, वहाँ मैंने paptest के बारे में डिस्कस किया है, cervicalcancer में भी paptest के बारे में डिस्कस किया है। तो अगर आपको नहीं पता है तो आप ये वीडियोस जो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर रही हूँ आप वहाँ से देख सकते हैं, आपको paptest के बारे में भी जानकारी पता चल जाएगी। और जो अगली टेस्ट हो, अगली चीज़ है that is colposcopy, जिसमें क्या होता है, कॉल्पोस्कोप जो है vagina के अंदर डाल करके चेक किया जाता है कि कोई एबनॉर्मल सेल या कैंसरस सेल्स या कोई एबनॉर्मल सेल्स की ग्रोथ तो नहीं है, और ज़रूरत पड़ी तो बायोप्सी भी होती है। बायोप्सी में क्या होता है कि सेल्स मांस का टुकड़ा ले करके फिर उसको माइक्रोस्कोप के नीचे टेस्ट किया जाता है कि कैंसरस सेल्स हैं कि नहीं हैं, ठीक है। अब स्टेजेस, जैसे कि आपको पता है कि cancer डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस में होता है, one two three four. Fourth stage is the last stage. First stage में अगर cancer डिटेक्ट हो रहा है तो उसको कई हद तक ठीक भी किया जा सकता है। तो फर्स्ट स्टेज का जो cancer होता है वो cancer अभी वेजाइनल की वॉल में ही होता है और कहीं नहीं फैला हुआ होता। सेकेंड स्टेज का जो cancer होता है वो vagina की आसपास की जो टिश्यूज़ होते हैं उनमें फैल चुका होता है। थर्ड स्टेज का जो cancer होता है vagina के आसपास की टिश्यू के साथ साथ पेल्विक रीजन की भी वॉल्स को अफेक्ट कर चुकी होती हैं। फोर्थ में भी फोर ए एंड फोर बी होता है। फोर ए अगर स्टेज की बात करें तो ब्लैडर, रेक्टम लाइंस और पेल्विक एरिया, ये सारी चीज़ें अब इफेक्टेड हो चुकी होती हैं। और फोर बी की अगर बात करें तो बॉडी के और अदर पार्ट्स इंक्लूडिंग lungs और बोन, ये सारी चीज़ें भी अफेक्टेड हो चुकी होती हैं, ठीक है। lymph nodes वगैरह भी अफेक्टेड हो चुकी होती हैं। And fourth stage, four B is the last stage, जिसके बाद सिर्फ पैलिएटिव केयर दी जाती है, यानी कि सिम्टम्स को मैनेज किया जाता है, कोई भी क्यूरेटिव ट्रीटमेंट का अप्रोच नहीं लिया जाता, ठीक है। अब ट्रीटमेंट की बात करें अगर हम, तो ट्रीटमेंट की अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स, तो हिस्टेरेक्टॉमी, हिस्टेरेक्टॉमी में क्या होता है कि cervical रीजन को रिमूव कर दिया जाएगा, यूटेरस को रिमूव कर दिया जाएगा, तो ये सारी एरियाज़ को रिमूव कर दिया, यानी कि सर्जिकल प्रोसीजर की बात हम कर रहे हैं। फिर रेडिएशन, देखिए रेडिएशन में क्या होता है, जो कैंसरस सेल्स होती हैं उनमें एक्स रे का यूज़ करके कैंसरस सेल्स को ख़त्म करने की कोशिश की जाती है, जिसकी वजह से आसपास की जो हेल्दी सेल्स हैं उनको भी डैमेज पहुंचता है। तो अगर इसमें हम रेडिएशन का यूज़ कर रहे हैं तो ओवरीज़ के डैमेज होने के चांसेस हैं, और जब ओवरीज़ डैमेज हो जाएंगी तो एस्ट्रोजन का प्रोडक्शन कम हो जाएगा या रुक जाएगा, और जब एस्ट्रोजन का प्रोडक्शन कम हो जाएगा या बंद हो जाएगा तो मेनोपॉज वाले सिम्टम्स आने लगेंगे, यानी कि वेजाइनल ड्राइनेस, हॉट फ्लैशेस, ऐसे कुछ सिम्टम्स आने लगेंगे, ठीक है। फिर next option is the chemotherapy. Chemotherapy में जैसे कि आपको पता है कीमोथेरेपेटिक एजेंट्स जो है, जो बहुत ही हाईली टॉक्सिक ड्रग्स होती हैं, जिनकी वजह से सेक्स डिज़ायर कम हो जाता है, बॉडी का वेट कम होने लगता है, बहुत सारे अनयूजुअल सिम्टम्स, पेन, बहुत सारी चीज़ें, बहुत इश्यूज होती हैं पेशेंट के संग। तो कीमोथेरेपी एक ऑप्शन होता है, ठीक है, जिसमें कैंसरस सेल्स को टारगेट करके उनको ख़त्म करने की कोशिश की जाती है। इंट्रावेनस रूट से ये दवाइयाँ दी जाती हैं। और फिर नेक्स्ट अगर हम प्रोग्नोसिस, आप अगर पूछेंगे मुझसे कि इसका प्रोग्नोसिस क्या है, मतलब क्या पेशेंट में फाइव ईयर सर्वाइवल रेट है, कितना है, कितना परसेंट है, तो मैं आपको कहूँगी कि cancerdetection के बाद स्टेज वन और टू में ट्रीटमेंट के दौरान 67 परसेंट महिलाएं पाँच वर्ष तक जीवित रह सकती हैं। बाकी 47 परसेंट केसेस की मैं बात नहीं करूँगी, उसमें महिलाओं की मृत्यु भी, पेशेंट की मृत्यु भी हो सकती है, ठीक है। तो यानी कि इसका five year survival rate stage one और टू में 67 परसेंट है, ठीक है। अब जो है प्रिवेंशन की हम बात कर लेते हैं। देखिए एक क्वेश्चन में ये हो सकता है लोगों का कि क्या ये हिस्टेरेक्टॉमी या बाकी सर्जिकल प्रोसीजर्स के बाद सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो सकते हैं क्या? तो देखिए मैं आपको बता देती हूँ कि sexual activities doctor as such मना नहीं करते हैं, आप सेक्सुअली एक्टिव रह सकती हैं, लेकिन सेक्सुअल एक्टिविटीज़ क्या करती हैं, इन्फेक्शन के चांसेस को बढ़ा देती हैं, तो इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसलिए बेटर होगा कि सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में कम इन्वॉल्व रहें, नहीं तो इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं और सर्जिकल एरियाज़ में ब्लीडिंग के चांसेस बढ़ सकते हैं। प्रिवेंशन की बात करें <clears throat> तो प्रिवेंशन की अगर मैं बात करूं तो प्रिवेंशन इसका एक ऑप्शन ये है कि जब तक टीन एज से, मतलब जब तक एकदम मैच्योर ना हो जाए तब तक सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व ना हो। एचपीवी इसका प्रमुख कारण है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस, उसके लिए vaccine है गार्डासिल नाइन, जिसकी डोजिंग शेड्यूल के बारे में भी मैंने आपसे एचपीवी वायरस डिस्कस करते समय बताया है। तो आपको मैं लिंक शेयर कर रही हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से एचपीवी वायरस के बारे में जानकारी लेंगे तो आपको गार्डासिल नाइन के बारे में भी पूरी जानकारी मिल जाएगी। टू डोज शेड्यूल है इसका, एज नाइन टू फोर्टी फाइव years के लोगों को दिया जाता है। ये सारी चीज़ें आप वहाँ से देख सकते हैं। और इसके प्रिवेंटिव मेजर्स क्या हैं, कॉन्डम का यूज़, सेक्स पार्टनर्स को लिमिट करना, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ में कम से कम इन्वॉल्व होना, हाइजीन मेंटेन करना, ये उस इस ये सारी चीज़ें इसके प्रिवेंटिव मेजर्स हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारा जो मैंने आपको VAGINAL CANCER बताने की कोशिश की आज, ये this is all about vaginal cancer. मैंने स्टेज भी बताया आपको, सारी बातें बताने की कोशिश की। आ, आशा करती हूँ जैसा बताना चाह रही थी वैसा आपको बात समझ में आई होगी। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। मैं शेयर करने को इसलिए हर बार आपको कहती हूँ ताकि ये जो जानकारी है ये और लोगों तक स्प्रेड होती रहे। जानकारी थोड़ी हो या ज़्यादा, लेकिन काम हमेशा आती है। तो जानकारी लोगों तक फैलाएं, लोगों को पता होना चाहिए, महिलाओं को भी पता होना चाहिए कि ऐसी भी कुछ चीज़ें हैं जो केयर करने लायक हैं। और वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। Thank you very much.